आज मैं आपके साथ एक बहुत ही अच्छी ट्रिक शेयर करने जा रही हूँ, जिसके द्वारा आप अपने गैस के गंदे बर्नर को बहुत ही आसानी से घर में एकदम नए जैसा बना सकते हैं। तो यहाँ पर ये मैंने लिया है गंदा गैस का बर्नर। ये मेरा जो बर्नर है ना गैस का बहुत गंदा हो चुका है। ये देखिए इसके जो होल्स हैं वो भी ब्लॉक हो चुके हैं। तो यहाँ पर ये gas बर्नर को मैंने एक बाउल में रख दिया है और इसके ऊपर अब मैं डाल रही हूँ आधा नींबू का रस। पूरे gas बर्नर पर हमें इस तरीके से ये नींबू का रस डाल देना है और अब हम इसमें डालेंगे गर्म पानी। पानी आपको गर्म लेना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और आपको इतना पानी डालना है इस बाउल में कि ये जो gas बर्नर है ना अच्छी तरीके से डूब जाना चाहिए। अब मैंने एक eno का पैकेट लिया है और हमें इस बर्नर के ऊपर इस तरह धीरे धीरे ये eno डालना है। एक साथ पूरा eno नहीं डालेंगे, eno हमें इस तरह धीरे धीरे रुक रुक के डालना है। गंदे gas बर्नर को साफ़ करना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि इनके जो ये होल्स होते हैं ये भी ब्लॉक हो जाते हैं और फिर जब हम इन पर खाना बनाते हैं ना तो इनसे फ्लेम धीरे धीरे आता है और काफ़ी टाइम लग जाता है खाना बनाने में। तो इन्हें हर पंद्रह से बीस दिन बाद आप ज़रूर साफ़ करें। तो अब यहाँ ये धीरे धीरे करके सारा eno हमने डाल दिया और अब हम इस बाउल को ढक देंगे और इसे पंद्रह मिनट के लिए अलग रख देंगे। अब पंद्रह मिनट बाद मैं इस बर्नर को निकाल लेती हूँ और अब हम इसे क्लीन करेंगे। तो ये मैंने लोहे वाला जूना लिया है और इसे हम इसी पानी में डिप करेंगे जूना को और इस तरह बर्नर को रगड़ेंगे। बार बार डिप करते जाएंगे और इसे रगड़ते जाएंगे। इस तरह ये बहुत ही आसानी से क्लीन हो जाएगा। आपको कोई भी ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। आप अगर चाहें तो इसके ऊपर थोड़ा सा बर्तन साफ़ करने वाला साबुन भी लगा सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर इसका यूज़ नहीं किया है। मैं केवल इसी पानी में ये जूना डिप कर करके इसे साफ़ कर रही हूँ। और ये देखिए ये येलो येलो सा दिखने लगा है। बहुत ही इजीली इसकी सारी गंदगी निकल जाएगी। ये जो गंदे gas बर्नर होते हैं ना, इनके होल्स ब्लॉक हो जाते हैं और जब हम इन पर खाना बनाते हैं तो फिर खाना बनाने में काफ़ी टाइम लगता है, क्योंकि फ्लेम धीरे धीरे आती है और ये दिखने में भी गंदे बर्नर अच्छे नहीं लगते हैं। तो इन्हें आपको हर पंद्रह से बीस दिन में साफ़ कर ही लेना चाहिए। ये आसान सी टिप है, अगर आप इसे फॉलो करेंगे तो आपको बर्नर साफ़ करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, बहुत ही ईजीली ये साफ़ हो जाएंगे। अंदर और बाहर से दोनों ही तरफ से आपको जूने से इसे साफ़ करना है। और अब ये मैंने ब्रश लिया है, इससे मैं इसे रगड़ रही हूँ। अगर ऐसा ब्रश आपके पास नहीं है तो आप टूथब्रश भी ले सकते हैं, इससे ये बहुत ही अच्छे तरीके से क्लीन हो जाएगा। और अब ये देखिए कुछ ही मिनटों में बहुत कम मेहनत के ये हमारा जो बर्नर है आसानी से क्लीन हो गया है। मात्र एक eno का पैकेट हमने यूज़ किया है और बर्नर एकदम नए जैसा हो चुका है। अब इस बर्नर को साफ पानी से आपको धो लेना है और कपड़े से पोंछ लेना है। एकदम क्लीन हो चुका है ये बर्नर। अगर आपको ये ट्रिक पसंद आई तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलना। इसे अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करना। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में।